नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। जैसे कि आपको पता ही है कि हरियाणा पुलिस CONSTABLE के लिए हमने बिल्कुल फ्री बैच को स्टार्ट किया हुआ है और जो इसकी शुरुआत है वो एक मार्च से की गई थी और शुरुआत की गई थी प्राचीन भारत के इतिहास से। इस सीरीज में हम सारे वो सब्जेक्ट करवाने वाले हैं जो हरियाणा पुलिस CONSTABLE के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिए गए हैं, जैसे कि हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, साइंस हो गया, एग्रीकल्चर हो गया। ये सारे सब्जेक्ट हम यहाँ पे करवाने वाले हैं। इन सभी सब्जेक्ट के TOP-500 क्वेश्चन हम यहाँ पे करवाने वाले हैं। एमसीक्यू प्लस THEORY यहाँ पे करवाई जाती है। अ, कुल मिला के, अ, लगभग लगभग 5000 क्वेश्चन हम यहाँ पे आपको करवाएंगे इन सभी सब्जेक्ट के। अ, अ, जब तक इस सीरीज को तब तक कंटिन्यू रखा जाएगा जब तक कि आपका हरियाणा पुलिस CONSTABLE का एग्ज़ाम नहीं हो जाता। जैसे ही आपकी रिटन एग्ज़ाम की, अ, रिटन एग्ज़ाम की डेट आएगी उसके बाद आपकी जो पी वाई क्यू है HSSC के लगभग लास्ट पाँच साल के जो P, P Y Q question paper होंगे वो भी हम, हम यहाँ पे करवाएंगे। तो लगभग लगभग आठ से दस हज़ार क्वेश्चन हम यहाँ पे करवाने वाले हैं। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, कंटेंट में कोई ढील नहीं बरती गई है, ना ही बरती जाएगी। पूरा एन सी ई आर टी से सिलेबस से क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन ये उठाए गए हैं, कहीं पे कोई मिस्टेक नहीं है। आप बे बेधड़क इन क्वेश्चनों को देखिएगा और अपनी तैयारी कीजिएगा। अपनी तैयारी को और बेहतर करवाने के लिए आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। हमसे चैट करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप हमसे आप हमारे फेसबुक पेज को कनेक्ट करके हमसे बात भी कर सकते हैं। इससे पहले प्राचीन भारत के इतिहास और मध्यकालीन भारत के इतिहास के TOP-500 क्वेश्चन करवाए जा चुके हैं, जिसका लिंक मैं वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप इजी से उन वीडियोस को भी देख पाएंगे। आज हम, अ, आधुनिक भारत के इतिहास का पांचवा भाग डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले चार भाग आ चुके हैं, तो मेरा ये सजेशन है उन चार भागों को भी आप जरूर देखिएगा। काफ़ी सारा फैक्चुअल डाटा यहाँ पे दिया गया है। स्पेशली हरियाणा पुलिस के लिए इस सीरीज को फ्रेम किया गया है। बट मैं ये कहना चाहूँगा, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें gk gs पूछी जाती है तो उन सभी के लिए ये बेनिफिशियल रहने वाला है। वैसे स्पेशली यूपी पुलिस के बच्चे और आरपीएफ के अभी जो नोटिफिकेशन निकला है, CONSTABLE और SI का नोटिफिकेशन निकला है, ये सभी बच्चे भी इस वीडियो सीरीज को जरूर देखिएगा, क्योंकि आरपीएफ में पचास क्वेश्चन gk gs के आने वाले हैं, काफ़ी सारा वेटेज आने वाला है gk gs का। तो आरपीएफ वाले बच्चे इस सीरीज को जरूर से जरूर देखिएगा। तो चलिए आज के वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो ये देख लीजिएगा, आधुनिक भारत के इतिहास का भाग आज हम पांचवा डिस्कस कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था ये पूछा गया है, तो आइए देख लेते हैं। क्या सत्रह सौ अड़सठ उनहत्तर में लड़ा गया था चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, सत्रह सौ इक्यानवे बानवे में लड़ा गया था, सत्रह सौ सतासी अठासी में लड़ा गया था, या फिर सत्रह सौ अठानवे निन्यानवे में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
तो ये जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध था ये सत्रह सौ अठानवे निन्यानवे में लड़ा गया था। तो आइए इसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अठानवे निन्यानवे में लड़ा गया था। दक्षिण भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और हैदराबाद हैदराबाद के खिलाफ मैसूर के साम्राज्य के बीच में यह एक संघर्ष हुआ था। यह आंग्ल मैसूर के हुए युद्धों में चौथी और अंतिम लड़ाई थी, मतलब चार युद्ध लड़े गए थे टोटल आंग्ल और मैसूर के बीच में। इससे पहले तीन लड़ाइयाँ लड़ी जा चुकी थी, जिसका हम डिस्कस भी कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में। और यह चौथी लड़ाई थी। इसी अंतिम लड़ाई में अंग्रेजों ने मैसूर की राजधानी पर कब्जा भी कर लिया था और युद्ध के शासक जो इस युद्ध का नेतृत्व कर रहे थे टीपू सुल्तान कर रहे थे, जिसकी मृत्यु इस युद्ध के बाद हो गई थी। तो इतनी जानकारी आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा गया है कि जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध था यह कब हुआ था। यहाँ पे देख लीजिएगा, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध यानी अंग्रेजों और मराठों के बीच में प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? क्या सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी के बीच में लड़ा गया था, सत्रह सौ पैंसठ से इकहत्तर के बीच में लड़ा गया था, बयासी से अट्ठासी के बीच में लड़ा गया था, या फिर सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ निन्यानवे के बीच में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सत्रह सौ पिचहत्तर से बयासी के बीच में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध लड़ा गया था। आइए इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ बयासी के बीच में लड़ा गया था और जो दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध था वो अठारह सौ तीन से अठारह सौ छः के बीच में लड़ा गया था और जो तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध था वो अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के बीच में लड़ा गया था। तो तीन युद्ध आंग्ल मराठा के बीच में लड़ा गया था, मतलब अंग्रेज और मराठों के बीच में तीन युद्ध लड़े गए थे। पहला युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ पिचहत्तर से लेके सत्रह सौ बयासी के बीच में लड़ा गया था। दूसरा, दूसरा जो आंग्ल मराठा युद्ध था वो अठारह सौ तीन से अठारह सौ छः के बीच में लड़ा गया था और जो तीसरा अंतिम आंग्ल मराठा युद्ध था वो अठारह सौ सत्रह से लेके अठारह सौ अठारह के बीच में लड़ा गया था। तो ये तीनों युद्ध आपको याद रखने हैं आंग्ल मराठा के बीच में। क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ था? तो अभी हम ऊपर डिस्कस भी कर चुके हैं कि अठारह सौ उन्नीस से अठारह सौ तेईस के बीच में लड़ा गया था, अठारह नौ से अठारह सौ दस के बीच में लड़ा गया था, अठारह सौ पंद्रह से अठारह सौ अठारह के बीच में लड़ा गया था, या फिर अठारह सौ तीन से अठारह सौ छः के बीच में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो था वो अठारह सौ तीन से अठारह सौ छः के बीच में लड़ा गया था। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कहा गया तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध कब लड़ा गया था? तो आइए इसको भी देख लेते हैं। क्या अठारह सौ दो से अठारह सौ सात के बीच में लड़ा गया था, अठारह सौ बारह से अठारह सौ सत्रह के बीच में लड़ा गया था, अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के बीच में लड़ा गया था, या फिर अठारह सौ अठारह से अठारह सौ इक्कीस के बीच में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के बीच में तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध लड़ा गया था। तीन आंग्ल मराठाओं के बीच में युद्ध लड़ा गया था। पहला आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी के बीच में लड़ा गया था, दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ तीन से अठारह सौ छः के बीच में लड़ा गया था और जो तृतीय अंतिम आंग्ल मराठा युद्ध था वो अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के बीच में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर।
तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया निम्नलिखित में से अंग्रेजों का अभियान किसके विरुद्ध था जो कि तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध का कारण बने थे। मतलब अंग्रेजों ने किसके विरुद्ध अभियान छेड़ा था जिस जि, जिसके कारण जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध था उसका कारण बन गए थे। मतलब तृतीय आंग्ल जो मराठा युद्ध था वो किसकी वजह से हुआ था ये पूछा गया था। क्या सिखों की वजह से तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, क्या पिंडारियों की वजह से तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, क्या मराठों के वजह से तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये पिंडारियों की वजह से जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध था वो युद्ध हुआ था। जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध था वो पिंडारियों की वजह से हुआ था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पिंडारी जो आपने देखी होगी, एक मूवी भी आई थी कुछ समय पहले, वीर नाम था उसका, जिसमें सलमान खान भूमिका निभा रहे थे अभिनेता की। तो वो उसमें जो दिखाए गए थे वो पिंडारी ही दिखाए गए थे। सलमान खान जो उसका नेतृत्व था, मतलब जो पिंडारियों का नेतृत्व किया था उस फिल्म में, उसके जो मेन थे, मुखिया थे, वो जो क्या नाम है उन एक्टर का, कुछ नाम तो मिथुन था, मिथुन है शायद, मिथुन उनका नेतृत्व कर रहे थे। तो उन्हीं के बेस्ड ऊपर वो फिल्म बनाई गई है। हालांकि उस फिल्म में थोड़ी सी तड़क भड़क करके थोड़े से एक्स्ट्रा इक्विपमेंट यूज़ किए गए, बट उतना नहीं था ये जो पिंडारियों का जो वो था, बट उसमें थोड़ी सी बताया गया है, मतलब कहने का मतलब ये है कि पिंडारियों के ऊपर वो मूवी बेस की गई है। तो आपने नहीं देखी है तो एक बार कभी टाइम निकाल के देखिएगा, ठीक ठाक मूवी है। और क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो तृतीय युद्ध का कारण बने थे वो पिंडारी ही बने थे। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं। प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत वारेन हेस्टिंग्स ने हेस्टिंग ने सर्वप्रथम कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेशानुसार बंगाल में द्वैध शासन की समाप्ति की घोषणा कब की थी? तो ये बंगाल में जो द्वैध शासन की समाप्ति थी वो किसके द्वारा की गई थी? वो वारेन हेस्टिंग ने की थी। कब की थी? तो आइए देख लेते क्या सत्रह सौ तिहत्तर में की थी, सत्रह सौ बहत्तर में की थी, सत्रह सौ चौरासी में की थी, या फिर सत्रह सौ नवासी में की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये सत्रह सौ बहत्तर में प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत वारेन हेस्टिंग ने सर्वप्रथम कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेशानुसार बंगाल में द्वैत शासन की समाप्ति कर दी थी। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सी हम चर्चा कर लेते हैं। वारेन हेस्टिंग्स का सबसे पहला जो मुख्य कार्य था, उसने बंगाल की दोहरी शासन व्यवस्था यानी ड्यूल सिस्टम को समाप्त कर दिया था। सत्रह सौ पैंसठ में रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा बनाई गई ऐसी व्यवस्था थी जो दोहरी ये शासन व्यवस्था थी, ये किसके द्वारा बनाई गई थी? ये रॉबर्ट का रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा सत्रह सौ पैंसठ में बनाई गई थी, जिसमें राजस्व उगाही का अधिकार तो कंपनी के पास होता था, लेकिन जो सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था की देखरेख का जिम्मा होता था वो नवाब के पास ही रहने दिया जाता था। तो ये जानकारी आपको याद रखनी है, दोहरी प्रशासन के अंतर्गत क्या क्या कुछ आता है। तो रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा ये समाप्त, माफ़ कीजिएगा, शुरुआत की गई थी दोहरे शासन की, जिसको समाप्त वारेन हेस्टिंग ने सत्रह सौ बहत्तर में किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन पर।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया है ब्रिटिश संसद के द्वारा बंगाल में पहली बार कॉलेजिस्ट सरकार की जो व्यवस्था है वो किस अधिनियम के तहत की गई थी? क्या रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अधिनियम के तहत की गई थी, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के तहत की गई थी, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौहत्तर के तहत की गई थी, या फिर चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे के अधिनियम के तहत की गई थी। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये रेगुलेटिंग एक्ट था, कब आया था? सत्रह सौ तिहत्तर में आया था। इसी के द्वारा मतलब इसी के द्वारा बंगाल में पहली बार कॉलेज सरकार की व्यवस्था का अधिनियम के तहत की गई थी। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर एट पर। तो क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कब नियुक्त किया गया था? तो वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कब नियुक्त किया गया था? तो आइए देख लेते हैं। सत्रह सौ चौहत्तर में किया गया था, सत्रह सौ तिहत्तर में किया गया था, इकहत्तर में किया गया था, या फिर सत्रह सौ अठहत्तर में किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था वो सत्रह सौ तिहत्तर में नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया एशिया एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी? तो आइए देख लेते हैं क्या तेरह मार्च सत्रह सौ चौरासी को की गई थी, पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को की गई थी, पच्चीस मई सत्रह सौ चौरासी को की गई थी, या फिर उन्नीस जून सत्रह सौ चौरासी को की गई थी। क्वेश्चन नंबर जो नाइन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को विलियम जोन्स ने कलकत्ता स्थित फोर्ट विलियम्स में की थी। तो इतनी जानकारी आपको रखनी है। जो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना थी किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी, माफ़ कीजिएगा, पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को इसकी स्थापना की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? विलियम जोन्स के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। कहाँ स्थापना की गई थी? कोलकाता स्थित फोर्ट विलियम्स में इसकी स्थापना की गई थी। इतनी जानकारी आपको एशियाटिक सोसाइटी के बारे में होनी चाहिए। नेक्स्ट आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर टेन पर। तो क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया वारेन हेस्टिंग्स के अन्यायपूर्ण तथा निरंकुश का कार्यों के कारण उस पर महाभियोग का मुकदमा भी चलाया गया था। तो यह मुकदमा कब से कब तक चलाया गया था? सत्रह सौ अट्ठासी से सत्रह सौ पचानवे तक चलाया गया था, सत्रह सौ चौरासी से नब्बे तक के बीच में चलाया गया था, सत्रह सौ अट्ठासी से पचानवे के बीच में चलाया गया था, या फिर सत्रह सौ चौरानवे से सत्रह सौ निन्यानवे के बीच में चला गया था। क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जो वारेन हेस्टिंग्स थे इनकी अन्यायपूर्ण नीतियाँ थी, जो ये काम करते थे वो काफ़ी गलत काम करते थे, लोगों पर ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूल करते थे और उनकी जो नीतियाँ थी वो भी गलत ही होती थी, लोगों के खिलाफ इनकी नीतियाँ होती थी। तो इसी के मद्देनज़र रखते हुए इन पे महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था और ये जो मुकदमा था ये सत्रह सौ अट्ठासी से लेकर सत्रह सौ पचानवे के बीच में चलाया गया था। क्वेश्चन नंबर टेन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर इलेवन पर।
क्वेश्चन नंबर इलेवन में कहा गया दीवानी और फौजदारी कचहरियों के श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की नई व्यवस्था की नींव किसके द्वारा रखी गई थी? क्या डचों के द्वारा रखी गई थी, फ्रांसीसियों के द्वारा रखी गई थी, अंग्रेजों के द्वारा रखी गई थी या फिर पुर्तगालियों के द्वारा रखी गई थी? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये अंग्रेजों के द्वारा रखी गई थी। दीवानी और फौजदारी कचहरियों के श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की जो नई व्यवस्था थी ये अंग्रेजों के द्वारा ही शुरू करी गई थी या इसकी या इसकी नींव रखी गई थी। क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहा गया भारत में कानून की विशिष्टता का नियम किसने लागू किया गया था? जो ये कानून की विशिष्टता का नियम है यह किसके द्वारा लागू लागू किया गया था? तो यह the earl of Dufferin के द्वारा किया गया था, लॉर्ड नॉर्थब्रुक के द्वारा किया गया था, लॉर्ड लिटन के द्वारा किया गया था या फिर लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा कानून की विशिष्टता का नियम लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट पे आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया भारत की पसंदाविद सिविल सेवा या लोक सेवा का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? मतलब सिविल सर्विसेज का जो प्रारंभ है वह किसके द्वारा किया गया था? लैंसडाउन के द्वारा किया गया था, कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था, the earl of Elgin के द्वारा किया गया था या फिर the earl of Minto के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये कॉर्नवालिस के द्वारा सिविल सेवा या फिर लोक सेवा का जो प्रारंभ है वो किया गया था कॉर्नवालिस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आइए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। ब्रिटिश राज के दौरान वारेन हेस्टिंग्स ने सिविल सेवा की नींव तो रख दी थी, बट जिसका जो काम था, जो प्रोसेस थी, वो चार चार्ल्स कॉर्नवालिस के द्वारा शुरू किया गया था। मतलब उसमें कुछ खामियां थी जो वारेन हेस्टिंग्स ने नींव रखी थी, उसमें कुछ खामियां थी जिसमें सुधार किया गया था और आधुनिकीकरण किया गया था, तर्क संगतिकरण किया गया था। इसीलिए कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा के जनक के रूप में भी जाना जाता है। तो ये आपको याद रखना है, जो सिविल सेवा या फिर लोक सेवा का जो प्रारंभ है वो किसके द्वारा किया गया था? कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया कॉर्नवालिस की मृत्यु गाजीपुर उत्तर प्रदेश में कब हुई थी? तो आइए देख लेते हैं, क्या 1805 में इनकी मृत्यु हुई थी, 1806 में इनकी मृत्यु हुई थी, जून 1809 में हुई थी या फिर जुलाई 1811 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पाँच अक्टूबर 1805 को लॉर्ड कॉर्नवालिस की मृत्यु हो गई थी। कहाँ हो गई थी? तो उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो आइए थोड़ा सा बात कर लेते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस की मृत्यु पाँच अक्टूबर अट्ठारह सौ पाँच को हुई थी, गाजीपुर के गोसपुर गांव के पास हुई थी। जब इनकी जो एज थी उस समय इनकी एज छियासठ वर्ष की आयु थी। छियासठ वर्ष की आयु में इनका जो निधन है वो हो गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस का। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कहा गया बसीन की संधि कब हुई थी? तो ये पूछा गया बसीन की संधि कब हुई थी? दिसंबर अठारह सौ दो में हुई थी, मार्च अठारह सौ तीन में हुई थी, अप्रैल अठारह सौ अठारह में हुई थी या फिर जून अठारह सौ नौ में हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो दिसंबर अठारह सौ दो में बसीन की संधि हुई थी। बसीन की संधि जो इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो को भारत में पुणे में हुई थी, अब पुणे नाम है इसका। मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में यह समझौता हुआ था। तो इतनी भी जानकारी आपको याद रखनी है। बसीन की संधि कब हुई थी? इकतीस इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो को यह संधि हुई थी। बसीन की संधि कहाँ हुई थी? तो भारत के पुणे में ये आयोजित की गई थी। किस किस के मध्य में हुई थी बसीन की संधि? मराठा जो पेशवा बाजीराव द्वितीय था या फिर और अंग्रेजों के बीच में यह संधि हुई थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option number A. Next question देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो ये पूछा गया है बसीन की संधि किन किन के मध्य में हुई थी? तो ऊपर हम डिस्कस कर चुके हैं, पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में हुई थी। पेशवा पेशवा बाजीराव प्रथम और अंग्रेज के बीच में हुई थी, महादजी सिंधिया और अंग्रेजों के बीच में हुई थी, या फिर महादजी सिंधिया और फ्रांसीसियों के बीच में हुई थी। क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जो संधि थी बसीन की संधि, ये पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में हुई थी, इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो को हुई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कहा गया लॉर्ड लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? तो ये जो सहायक संधि थी ये लॉर्ड वेलेजली के द्वारा दी गई थी और इसको स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? पेशवा बाजीराव द्वितीय, शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज या फिर राजा राम प्रथम। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये पेशवा बाजीराव द्वितीय के द्वारा अपनाई गई थी, स्वीकार करने वाले पहले मराठा सरदार होते थे लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को अपनाने वाले। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। प्रथम सहायक संधि पर सत्रह सौ अट्ठानवे में हैदराबाद के निजाम ने हस्ताक्षर किया था। सबसे पहले की बात कर रहा हूँ मैं, मराठे की बात नहीं कर रहा। सबसे पहले जो सहायक संधि थी उसको अपनाने वाला कौन था? तो हैदराबाद का निजाम था। सत्रह सौ अट्ठानवे में इसने अपना ली थी। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना के लिए लॉर्ड वेलेजली के द्वारा गवर्नर जनरल कब से कब तक रहे थे? सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच के दौरान ये गवर्नर जनरल के पद पर रहे थे लॉर्ड वेलेजली। इन्हीं के द्वारा उपयोग की जाने वाली सहायक संधि गठबंधन प्रणाली गैर हस्तक्षेप नीति भी इसको बोला जाता है। हैदराबाद के निजाम ने सत्रह सौ अट्ठानवे में इसी इसी नीति पर हस्ताक्षर करने वाला पहला व्यक्ति था। और अगर मराठे की बात की जाए तो मराठा पहला सरदार कौन था? तो वो था पेशवा बाजीराव द्वितीय। तो इतनी जानकारी आपको लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि के बारे में होना चाहिए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 18 पर। तो क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया लॉर्ड वेलेजली जिनने सत्रह सौ अठानवे से अठारह सौ पाँच तक गवर्नर पद पर रहे थे, भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनीतिक परिधि में लाने के लिए किस प्रणाली का उपयोग किया था? क्या हड़प नीति इन्होंने अपनाई थी, सहायक संधि का निर्माण किया था, लुटेरों का शासन किया था, या फिर इनमें से किसी का निर्माण नहीं किया था? क्वेश्चन नंबर 18 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये सहायक संधि के निर्माता माने जाते हैं लॉर्ड वेलेजली, इन्हीं के द्वारा सहायक संधि का जो शुभारंभ है वो किया गया था। क्वेश्चन नंबर 18 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 19 पर। तो क्वेश्चन नंबर 19 में कहा गया सहायक संधि का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? क्या वेलेजली के द्वारा किया गया था, द अर्ल ऑफ डलहौजी के द्वारा किया गया था, डुप्ले के द्वारा किया गया था, या फिर द विस्काउंट कैनिंग के द्वारा किया गया था? क्वेश्चन नंबर 19 का जो राइट ऑप्शन है वो किया गया था ऑप्शन नंबर सी। तो ये डुप्ले के द्वारा सहायक संधि का जो प्रयोग है वो सर्वप्रथम किया गया था, बट इसको सिस्टमेटिक ढंग से जो प्रयोग था वो किया गया था वेलेजली के द्वारा, बट इसका जो सबसे पहले का अगर पूछा जाएगा तो वो डुप्ले के द्वारा सहायक संधि का प्रयोग किया गया था। क्वेश्चन नंबर 19 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 20 पर। क्वेश्चन नंबर 20 में कहा गया है प्रथम सहायक संधि अवध राज्य के साथ कब की गई थी? तो जो ये प्रथम सहायक संधि थी ये अवध राज्य के साथ कब की गई थी? क्या सत्रह सौ अट्ठानवे में की गई थी, सत्रह सौ अड़तालीस में की गई थी, सत्रह सौ इक्यासी में की गई थी, या फिर सत्रह सौ पैंसठ में की गई थी? क्वेश्चन नंबर 20 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये सत्रह सौ पैंसठ में प्रथम सहायक संधि अवध राज्य के साथ की गई थी। क्वेश्चन नंबर 20 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो प्रथम सहायक संधि थी वो सत्रह सौ पैंसठ में अवध के साथ की गई थी, जब कंपनी ने निश्चित धन के बदले में अवध की सीमाओं की रक्षा करने का वचन दिया था। तो इनको कहा गया था जो अवध के ये अवध जो रियासत थी इसको कहा गया था भाई आप जो कंपनी है उसको खाना खिलाएंगे, उसका रहन सहन देखेंगे, जो भी काम है वो सारा देखेंगे, बदले में जो कंपनी है वो आपके सारे अधिकार यूज़ करेगी, कोई आप पर हमला नहीं कर सकता, मतलब सारी जो सिक्योरिटी वगैरह है वो सब कंपनी देखेगी। तो ये जो अवध राज्य के साथ की गई थी सत्रह सौ पैंसठ में की गई थी प्रथम सहायक संधि। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में कहा गया Lord William Bentinck governor general के पद पर कब नियुक्त हुए थे? तो ये जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे ये गवर्नर जनरल के पद पर कब नियुक्त हुए थे? क्या जुलाई जुलाई अठारह सौ अट्ठाईस में हुए थे, फरवरी अठारह सौ अट्ठाईस में हुए थे, जून अठारह सौ अट्ठाईस में हुए थे, या फिर अगस्त अठारह सौ अट्ठाईस में हुए थे? तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी वन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये जुलाई अठारह सौ अट्ठाईस में जुलाई अठारह सौ अट्ठाईस में Lord William Bentinck governor general के पद पर नियुक्त हुए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कहा गया किस गवर्नर जनरल ने सर्वप्रथम सती प्रथा, बालिका शिशु वध जैसी सामाजिक कुरीतियों को समाप्त करने के लिए प्रभावकारी प्रयत्न किए थे? तो किस गवर्नर जनरल ने सर्वप्रथम सती प्रथा पर रोक लगाने के लिए, बालिका शिशु वध पर रोक लगाने के लिए, सामाजिक कुरीतियों को समाप्त करने के लिए जो प्रयत्न है वो किए थे? तो क्या लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किए थे, द अर्ल ऑफ एल्गिन ने किए थे, सर रॉबर्ट नेपियर ने किए थे, या फिर सर विलियम डेनिसन ने किए थे? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये विलियम बेंटिंक के द्वारा ही प्रयास किए गए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और इस जो प्रथा है, ये जो सती प्रथा का अंत है, राजा राम मोहन राय ने अंग्रेजों के गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिंक की सहायता से ही किए थे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कहा गया है कि भारत के इतिहास में किस गवर्नर जनरल का नाम सामाजिक तथा प्रशासनिक सुधारों के कारण स्मरण किया जाता है, मतलब याद किया जाता है। तो क्या विलियम बेंटिंक का नाम याद किया जाता है, अर्ल ऑफ मायो का नाम याद किया जाता है, जॉन स्ट्रेची का नाम याद किया जाता है, या फिर द लॉर्ड नॉर्थब्रुक का नाम याद किया जाता है? तो जिन्होंने सामाजिक तथा प्रशासनिक सुधार किए थे सिस्टम में, तो ऐसे कौन से गवर्नर जनरल थे? तो ये थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये विलियम बेंटिंक ही थे जिनके सामाजिक और प्रशासनिक सुधारों के कारण इनको इतिहास में याद किया जाता है, जिसे सती प्रथा पर भी रोक लगाई थी राजा राम मोहन राय के साथ मिलकर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में कहा गया है विलियम बेंटिंक ने किसे ठगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त किया था? क्या मिचेल विक को किया था, कैप्टन स्लीमेन को किया था, स्लीव लॉरेंस को किया था, या फिर जॉन निकोलसन को किया था? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये कैप्टन स्लीमोन को लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने ठगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा option number B. Next question देख लेंगे, आज का लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में कहा गया बंगाल में दासों का निर्यात कब बंद कर दिया गया था? तो पहले जो दास होते थे उनका निर्यात बहुत किया जाता था और दासों का जो शौक रखता था वो फिरोज तुगलक रखता था। फिरोज शाह तुगलक बड़ा शौकीन था दासों का, इसीलिए उसने एक अलग विभाग भी बना दिया था, बंदगान विभाग बना दिया गया था। खैर, बंगाल में दासों का निर्यात कब बंद कर दिया गया था? अठारह सौ नौ में बंद कर दिया था, सत्रह सौ उनहत्तर में बंद किया था, सत्रह सौ अठानवे में बंद किया था, या फिर सत्रह सौ नवासी में बंद किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो सत्रह सौ नवासी में इनको जो बंगाल में दासों का जो निर्यात है वो बंद कर दिया गया था। बंगाल के गवर्नर जनरल ने बाईस जुलाई सत्रह सौ नवासी को बंगाल प्रेसिडेंसी में दासों के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा कर दी गई थी। तो ये थे आज के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। तो आई होप आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे।
यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ यहाँ पर बता दिया जाता है। और कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।